मेरा बेली एक पंक्चर्ड बलून की तरह लगने लगा है, एक गुब्बारा जिसके अंदर किसी ने सुई घोपी हो और सारी स्किन निकल के लूज हो गई। मैं अपने हस्बैंड को हेट करने लगी। मुझे लगा कि बच्चा हम दोनों का है, पर सब कुछ झेलूं मैं। मैं गई और मैंने अपनी छह महीने की बच्ची को जोर से थप्पड़ मारा। वो जोर जोर से रोने लगी। तो क्या हो गया, हमने तो सात सात बच्चों को जन्म दिया है, तू कोई पहली माँ है क्या? अरे हमारा भी पेट कटा था, अरे हमने भी बच्चे को जन्म दिया था, इतना ज्यादा ड्रामा करने की जरूरत नहीं है। क्या तीसरा बच्चा होने वाला है? मैं प्रेग्नेंट नहीं थी, पर फिर भी मुझे लोग प्रेग्नेंट बोल रहे थे। मैं सिर्फ छः साल की थी जब मैं अपने भाई के साथ अपने खिलौनों के साथ खेल रही थी। एकदम से मेरे भाई और मेरी आपस में लड़ाई हो गई। मेरा भाई चिल्लाने लगा, मम्मा मम्मा देखो दीदी मेरे से अपने खिलौने छीन रही है। गुस्से में तपतपाती मेरी मम्मी, जिनका पूरा चेहरा पसीनों से भीगा हुआ था, आई और आते ही उन्होंने मेरे चेहरे पे एक दो तीन चार थप्पड़ जड़ दिए। उस मोमेंट में मुझे समझ में ही नहीं आया कि ये क्या हो गया, मेरी मम्मी मुझे क्यों मार रही हैं। पर वो मारती रही, मारती रही, मारती रही। उनके पसीने मुझे साफ साफ दिख रहे थे, उनके चेहरे पे गुस्सा मुझे साफ साफ दिख रहा था। और मार के उस खिलौनों के छीन के उन्होंने मेरे भाई को दिया और वो किचन में वापस चली गई। उस दिन मैंने अपने आप से प्रॉमिस किया कि अगर मैं माँ बनूंगी तो ऐसी माँ कभी नहीं बनूंगी, मैं अपने बच्चों को कभी नहीं मारूंगी और मैं बिल्कुल भी इस तरीके से बिहेव नहीं करूंगी जैसे मेरी मदर ने किया। सालों बीत गए, मैं इंडियन आर्मी में ऑफिसर बन गई। हमेशा से मैं एक बहुत एम्बिशियस लड़की थी और चाहती थी कि मैं सब कुछ अचीव कर लूं, पर मेरी माँ की वो पिटाई मुझे हमेशा मेरे जहन में याद रही। मैं चाहती थी कि मैं अपनी माँ की तरह कभी ना बनूं, इसलिए मैंने एक नकाब पहन लिया ऑफ बीइंग वेरी स्ट्रांग कि मुझे कोई हार्म नहीं कर सकता। जब आर्मी ऑफिसर बन गई तो समाज ने मुझे रिस्पेक्ट देना शुरू किया, पर दो साल बाद मैं खुद माँ बनने वाली थी। मैं बहुत खुश थी कि अब मेरा अपना बच्चा होगा। और जैसे ही मेरा अपना बच्चा हुआ और मैं हॉस्पिटल में अपने सी सेक्शन के बाद मिरर के सामने खड़ी हुई तो मैंने देखा कि मेरा बेली एक पंक्चर्ड बलून की तरह लगने लगा है, एक गुब्बारा जिसके अंदर किसी ने सुई घोपी हो और सारी स्किन निकल के लूज हो गई। ऐसा तो मुझे किसी ने नहीं बताया था। मैं सोचती थी मदरहुड एक बहुत ही ब्यूटीफुल फ्लारी फीलिंग होगी, क्योंकि जब मैं माँ बनूंगी तो मैं अपने बच्चे को बहुत प्यार करूंगी। पर एकदम से मेरा बदला हुआ शरीर और मेरी बदली हुई सारी परिभाषा, मेंटल स्टेट को देखते हुए मुझे अपने आप पे गुस्सा आने लगा। अंदर से एक अजीब सी फ्रस्ट्रेशन हुई कि ये मेरे साथ क्या हो गया है। उस मोमेंट में मैं अपने हस्बैंड को हेट करने लगी। मुझे लगा कि बच्चा हम दोनों का है, पर सब कुछ झेलूं मैं, ये मेरे शरीर पे क्या हो गया है। एक अजीब सी फ्रस्ट्रेशन, इरिटेशन अंदर से आने लगी और मुझे कुछ नहीं पता था ये क्या हो रहा है। मैंने अपनी मदर और मदर इन लॉ को बोला, आपने तो कहा था जब बच्चे को हाथ में लोगी तो खुश हो जाओगी, मुझे खुशी क्यों नहीं हो रही है, मैं इतना दुखी क्यों हूँ? दिन बीतते गए, रात भर नैपीज चेंज करना, नहीं सोना, ब्रेस्ट फीड कराना, मेरा दिमाग खराब होने वाला था। मुझे ऐसा लग रहा था motherhood, this is such a beautiful feeling, सब लोगों ने तो यही बताया है, मैं इसको क्यों एंजॉय नहीं कर पा रही हूँ। सून मुझे रियलाइज हुआ कि मैं postpartum depression को फेस कर रही थी। ऑफिस जाना, घर का काम करना, बच्चे को देखना and trying to be that perfect woman, I was losing my own self. समझ ही नहीं आ रहा था क्या हो रहा है। उसी दिन मेरी छोटी छः महीने की बच्ची ने मेरा फ़ोन अपने हाथ में लिया। बच्चे तो बच्चे होते हैं, और उसने उसको उठा के ज़ोर से दीवार के ऊपर मारा। मुझे इतना गुस्सा आया कि मैं गई और मैंने अपनी छः महीने की बच्ची को ज़ोर से थप्पड़ मारा। वो ज़ोर ज़ोर से रोने लगी और उसने मुझे कुछ नहीं कहा, वो मेरे गले लग गई। उस मोमेंट में मुझे वही दिन याद आया जब मैं छः साल की थी और मेरी मम्मी मुझे मारे जा रही थी। उस दिन मुझे रियलाइज़ हुआ कि मेरी माँ की कोई गलती नहीं थी, वो खुद फ्रस्ट्रेटेड थी, इरिटेटेड थी, इतना सब कुछ कर रही थी, साथ में दो बच्चों की लड़ाइयाँ झेल रही थी। उनके इमोशंस उनके खुद के कंट्रोल में नहीं थे। भारत की बहुत सारी महिलाएं अब बच्चों को जन्म देती हैं और घर के काम में इतनी बिजी हो जाती हैं कि अपने एम्बिशियस, अपनी that feeling of being a girl को कहीं ना कहीं छोड़ देती हैं और एक इरिटेटेड, कंफ्यूज सी वुमेन बन जाती हैं। उनको खुद को समझ में नहीं आ रहा वो क्या कर रही हैं। अपने बच्चों को पीटती हैं, मारती हैं, पर उनकी गलती नहीं होती। कहीं ना कहीं हमने एज अ समाज मदरहुड को बहुत ही नॉर्मलाइज कर रखा है। तो क्या हो गया, हमने तो सात सात बच्चों को जन्म दिया है, तू कोई पहली माँ है क्या? तो क्या हो गया, हर मिनट में कोई ना कोई बच्चे को जन्म देता है, ऐसी कौन सी बड़ी बात है अगर माँ बन गई तो? अरे हमारा भी पेट कटा था, अरे हमने भी बच्चे को जन्म दिया था, इतना ज़्यादा ड्रामा करने की ज़रूरत नहीं है। बट कोई भी ये समझने की कोशिश नहीं करता कि एक नई माँ जिसने अपने शरीर में एक नए जीवन को उत्पन्न किया है, नौ महीने उसको रखा है, उसके बाद इतना दर्द सहन किया है बच्चा पैदा करने में, उसको बड़ा करने में, कि उसकी मानसिक और शारीरिक स्टेट क्या होगी।
वो इमोशनल सपोर्ट जो उसको रिक्वायर्ड है, बिकॉज़ उस दिन जिस दिन एक माँ अपने बच्चे को बर्थ देती है, वो सिर्फ बच्चे को पैदा नहीं करती, उसका खुद का अपना नया जन्म होता है, क्योंकि उसका शरीर और उसकी मानसिकता बिल्कुल बदल जाती है। मैं एक बहुत ही केयर फ्री लड़की थी और सडनली मेरे पास एक रिस्पॉन्सिबिलिटी आ गई कि अब मुझे एक अपने छोटे बच्चे का भी ध्यान रखना है। इतनी रिस्पॉन्सिबिलिटी हैंडल करना बहुत मुश्किल हो रहा था। मुझे रियलाइज़ हुआ कि कहीं ना कहीं हमारे देश में बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट है to give that mental and physical support to new moms. नई माँ की हेल्थ सबसे ज़्यादा इग्नोर्ड है। जब मेरी दूसरी बेटी पैदा हुई तो मैंने अपने बेली को देखा और मुझे रियलाइज़ हुआ कि मेरा वेट हर जगह से कम हो गया, बट ये पेट अंदर ही नहीं जा रहा था। कुछ तो गड़बड़ थी। मैंने अपनी पेट की पिक्चर सोशल मीडिया पे शेयर कर दी बिना कुछ सोचे समझे कि ऐसा क्यों हो रहा है। मेरा बेली बटन पॉप आउट होके बाहर निकल आया था। मेरी बैक में एक्सक्रूशिएटिंग पेन होता था, मेरे घुटनों में पेन होता था, मैं अपने बच्चों को उठा नहीं पाती थी और मुझे समझ में नहीं आ रहा था ये क्या हो रहा है। मैं डॉक्टर के पास गई और मेरे डॉक्टर ने बोला कपालभाति शुरू करो, सब ठीक हो जाएगा। पर मुझे लगा कि मेरे शरीर में कुछ तो अंदर से गड़बड़ है और अगर मैंने इसमें कपालभाति जैसी एक्सरसाइज करके इस पे स्ट्रेन डाला तो लगा कि ऑर्गन्स निकल के बाहर आ जाएंगे। बैक बेंडिंग या कोई भी ऐसी एक्टिविटी जहां मुझे जंप करना पड़ता था वो मेरी सिचुएशन को और वर्स कर देता था। पर किसी से भी एडवाइस मांगो कि फिटनेस जर्नी कैसे शुरू करें तो हर कोई यही बोलता है कि योगा करो, एरोबिक्स करो, जंपिंग करो, रनिंग करो, जिम ज्वाइन करो, पतले हो जाओ बस। पतले होने के नाम पे कोई भी मानसिक और शारीरिक स्वास्थ्य जो एक नई माँ का होता है उस पे ध्यान नहीं देता। जल्दी मुझे पता लगा कि मेरा पेट सिर्फ belly fat नहीं है, मैं एक कंडीशन जिसका नाम है डायस्टेसिस रेक्टाई से सफ़र कर रही हूँ। डायस्टेसिस रेक्टाई खराब होने की वजह से मुझे अम्बिलिकल हर्निया के भी सिम्टम्स हो गए थे, जिसकी वजह से मेरा बेली बटन बाहर निकल रहा था। प्रेशर इतना ज़्यादा पेट में बिल्डअप हो गया था कि कनेक्टिव टिश्यू वीक होने की वजह से ऑर्गन्स बाहर की तरफ पुश करने लग गए थे। वो सिर्फ belly fat नहीं था। कोर मसल्स वीक होने की वजह से सारा प्रेशर बैक मसल्स पे आता था, जिसकी वजह से मुझे कमर में दर्द होता था। मैंने बहुत जगह कोशिश करी कि इसके बारे में मुझे कुछ इन्फॉर्मेशन मिले, पर जहां देखो डॉक्टर बोलते थे वेट करो, टाइम है, ठीक हो जाएगा। छः महीने बीत गए और अभी भी लोग मुझे कहते थे क्या तीसरा बच्चा होने वाला है। मुझे बहुत बुरा लगता था क्योंकि मैं प्रेग्नेंट नहीं थी, पर फिर भी मुझे लोग प्रेग्नेंट बोल रहे थे। मैंने इस बारे में जब अपने सोशल मीडिया पे शेयर किया तो मुझे पता लगा सिर्फ मैं ही नहीं, नब्बे प्रतिशत से ज़्यादा औरतें इस कंडीशन से सफ़र कर रही हैं। और ये इतना नॉर्मलाइज कर दिया गया है कि बच्चा पैदा किया है तो पेट तो बाहर निकलेगा ही ना। लोगों की मानसिकता ऐसी है कि अगर बच्चा पैदा किया है तो शरीर तो थोड़ा ख़राब ही हो जाएगा।
एज अ माँ हम कई बारी इतना फोकस देते हैं दूसरी चीज़ों को, घर पे खाना बनाना, बच्चे का ध्यान रखना, family मेम्बर्स अच्छे से रहें, सब कुछ सब के बारे में हम सोचते हैं, पर हम अपने आप को भूल जाते हैं। हम अपनी मानसिक और शारीरिक नीड्स को भूल जाते हैं और अपनी फिजिकल फिटनेस और मेंटल फिटनेस को सबसे आखिरी में रख देते हैं। पिछले छः से सात सालों से मैंने लगभग पाँच से छः हज़ार औरतों को मदद करी है अपने कोर को स्ट्रॉन्ग करने में और उनके पॉपिंग बेली को अंदर करने में। आज मेरे क्लाइंट्स सिर्फ और सिर्फ नॉर्मल औरतें ही नहीं, बट गायनेकोलॉजिस्ट और सर्जन्स भी हैं। गायनेकोलॉजिस्ट एंड सर्जन मेरा नाम रेफर करते हैं। एक सर्जन सर्जरी करने से पहले मेरे बारे में बोलता है और बताते हैं कि आप पहले उनसे एडवाइस लीजिए। अगर आप सर्जरी भी करा रहे हैं तो भी रिकवरी के लिए पहले अपने कोर को स्ट्रेंथन करिए। आपको भी डायस्टेसिस रेक्टाई और अम्बिलिकल हर्निया हो सकता है, बट मेजर कॉज इसका pregnancy होता है। पर pregnancy के बाद ये इसलिए बढ़ जाता है क्योंकि हमारा पोस्चर खराब होता है और हमारा core strength नहीं होता। ना पुराना ज़माना तो ना रही, पुराने ज़माने में पूरा एक गांव बच्चे को देखता था। आजकल हम न्यूक्लियर सेटअप्स में रह रहे हैं जहाँ पे हस्बैंड और वाइफ ही बच्चे का ध्यान रखते हैं। वो कई बार इतने एग्जॉस्ट हो जाते हैं और कॉर्पोरेट कल्चर की वजह से हमारा पोस्चर, खान पान ऐसे ही इतना ख़राब है कि हम अपनी फिजिकल फिटनेस पे ध्यान नहीं रखते। हम ऑलरेडी वीक हैं और उस वीकनेस के साथ हम एक बच्चे को दुनिया में लाते हैं। मदरहुड के लिए सिर्फ एक माँ ही नहीं, पर साथ में एक फादर को भी प्रिपेयर होने की इक्वल ज़रूरत है। मैं मानती हूँ कि मदरहुड मैराथन की तरह है, एक रनिंग मैराथन जो सिर्फ तब ख़त्म नहीं होता जब आप बच्चे को जन्म देते हैं। ये वो मैराथन है जो जब तक चलता है जब तक आपका बच्चा आपके साथ रहता है। मेन एंड विमेन दोनों वर्किंग है। बहुत इंपॉर्टेंट है कि हम मेन और विमेन दोनों इस मैराथन के लिए प्रिपेयर करें, अपना टाइम निकालें, सोचें कि अगर हमारे पास टाइम है तभी हम बच्चे को इस दुनिया में लेके आएँ। और अगर आप बच्चे के माँ बाप बनना चाहते हैं तो किस तरीके से फिनेंशियल, फिजिकल सपोर्ट आप उसको दे सकते हैं, किस तरीके से एक लेडी की बॉडी को ना ही सिर्फ फिजिकली बट मेंटली भी प्रिपेयर किया जाए कि वो एक बच्चे को इस दुनिया में लाए और साथ ही साथ अपने शरीर का भी ध्यान रख सके। Now let me show you diastasis recti होता क्या है। जब आपका पेट बढ़ रहा होता है और पेट के अंदर का इंट्रा एब्डोमिनल प्रेशर डिस्टर्ब हो जाता है, चाहे वो pregnancy से हो, चाहे वो ओवरवेट से हो, चाहे वो क्रॉनिक कफिंग या स्नीजिंग से हो, या कई बारी हैवी लिफ्टिंग से होता है। तो हमारी दो मसल्स हैं, यानी कि जिसको कॉमनतः सिक्स पैक ऐब भी कहा जाता है। आपने देखा होगा एथलीट्स होते हैं, एंड बॉडी बिल्डर्स होते हैं जिनके सिक्स पैक एब्स दिखाई देते हैं। सेलिब्रिटीज़ भी सिक्स और एट पैक्स बनाते हैं। ना हमारे सबके पास सिक्स से एट पैक्स होते हैं, आपके पास, मेरे पास, सबके पास। नाउ ये सिक्स पैक्स जो हैं वो हमारे एक फैट की लेयर के बिहाइंड छुपे होते हैं। जितना कम आपका फैट परसेंटेज होगा उतना विजिबली सिक्स पैक एब्स दिखाई देंगी। नाउ ये सिक्स पैक एब्स इकट्ठे जुड़ी नहीं होती, पर लेफ्ट साइड होते हैं तीन से चार पैक और राइट साइड होते हैं तीन से चार पैक। नाउ ये बीच में आपस में एक कनेक्टिव टिश्यू, जिसको लीनिया एल्बा भी कहा जाता है, उसके साथ जुड़े होते हैं। देखिए टिश्यू पेपर है, ये कनेक्टिव टिश्यू कोलाजन प्रोटीन का बना होता है। मैं एक टिश्यू पेपर से ही डेमोन्स्ट्रेशन कर रही हूँ। अगर आप उसको बीच में रखें तो लेफ्ट एंड राइट पैक आपस में इस तरीके से होता है। नाउ जैसे ही हमारे पेट का इंट्रा एब्डोमिनल प्रेशर डिस्टर्ब हो जाता है, जैसे कि pregnancy के थ्रू जब आपका पेट बहुत बढ़ने लगता है, अंदर से प्रेशर इस पे आता है, या फिर आप बहुत खाते हैं, या फिर आपका वजन बढ़ रहा है और आपका इंट्रा एब्डोमिनल प्रेशर बाहर की तरफ आ रहा है, या आपने ज़ोर से झटके से कोई चीज़ उठा ली जिसकी वजह से प्रेशर सीधा आपके कोर पे आया, या आपको बहुत ज़्यादा क्रॉनिक कफिंग है, आप खांसते ही रहते हैं, छींकते ही रहते हैं, तो यहाँ पे पेट पे प्रेशर बढ़ता है। और जैसे ही ये प्रेशर बढ़ता है ये कनेक्टिव टिश्यू थिन होना शुरू हो जाता है। एंड ये कनेक्टिव टिश्यू जैसे थिन होता है, हमारी मसल्स भी सेपरेट होना शुरू हो जाती हैं। नाउ जो कनेक्टिव टिश्यू पहले बहुत स्ट्रॉन्ग था, जो मसल्स जो इकट्ठे थी, they were protecting our organs. अब हमारे ऑर्गन्स प्रोटेक्टेड नहीं रहेंगे। हम खांसेंगे तो सडन प्रेशर इस पे आएगा, बेली बटन का पोजिशनिंग और शेप चेंज हो जाएगा due to that pressure. So it's very important कि इसको हील किया जाए, बिकॉज अगर हम इसको हील नहीं करेंगे तो इस कनेक्टिव टिश्यू पे लगातार प्रेशर पड़ता रहेगा फ्रॉम साइड्स, अंदर से, बाहर से, और ये कनेक्टिव टिश्यू और थिन होता जाएगा और हमारे ओमेंटम फैट के कंटेंट्स और कई बार ऑर्गन के कंटेंट्स भी इधर से बाहर आ सकते हैं, जिसको कहते हैं हर्निया, और आपको उसके लिए फिर सर्जरी करानी पड़ेगी। पर मैंने अपनी इस कंडीशन को हील किया। मैं इंडिया की first diastasis recti rehab specialist बनी। मैंने न्यूयॉर्क से अपना लाइसेंस गेन किया, जहाँ पे मैं लोगों को हेल्प कर सकती हूँ इसको हील करने में। मैंने सोचा कि हज़ारों लोगों को मदद करने से पहले क्यों ना मैं पहले अपने आप को हील करूं, और मैंने अपने ऊपर काम करना शुरू किया। कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं जो मैं आज सबको बताने वाली हूं कि अगर आप उनको फॉलो करें तो आप भी अपने इस belly fat, अम्बिलिकल हर्निया और डायस्टेसिस रेक्टाई और कमर में होने वाले दर्द को अपने आप घर बैठे मैनेज कर सकते हैं। तो कुछ की पॉइंट्स हैं जो है, नंबर वन, सबसे पहले आपको अपने पोस्चर का ध्यान देना है।
जब हम एक नई माँ बनती हैं या हम लोग ऑफिस का बहुत काम लैपटॉप पे करते हैं, हमारी आदत हो जाती है कि हम एक गलत पोस्चर में बैठने लग जाते हैं। जैसे आपका बच्चा पैदा हुआ, जब आप उसको ब्रेस्ट फीड करा रहे हैं तो मेजरली औरत झुक के ब्रेस्ट फीड कराती है। ना ऐसे झुकने से ना सिर्फ आपकी कमर पे जोर पड़ता है, साथ ही साथ आपका कोर ऐसे क्रंच हो जाता है। तो ये कनेक्टिव टिश्यू जो सेपरेटेड है, जो मसल्स वीक हैं, उस पर प्रेशर आता है। तो आप अपनी ब्रेस्ट को बच्चे की तरफ मत लेके जाइए, अपने बच्चे को ब्रेस्ट की तरफ लेके आइए। जब भी आप ब्रेस्ट फीडिंग करा रहे हैं तो नीचे आप कोई फीडिंग पिलो रख सकते हैं या कुछ भी ऐसा जिससे बच्चा ऊपर एलिवेट हो जाए। अपने बैक को सपोर्ट करते हुए, अपनी स्पाइन को न्यूट्रल रखते हुए ब्रेस्ट फीडिंग कराएं। ये सिर्फ ना आपको कमर दर्द से बचाएगा, आपको शोल्डर नेक दर्द से भी बचाएगा। दूसरी बात, आपको अपनी कोर स्ट्रेंथनिंग पे काम करनी है, जिसमें आपको ज़ोर ज़ोर की ब्रीदिंग एक्सरसाइजेस जैसे कि कपालभाति नहीं करनी है। आपको बेसिक कनेक्शन ब्रीदिंग, जिसको कहते हैं 360 डायफ्रामेटिक ब्रीदिंग से शुरुआत करनी है। कुछ लोग जब सांस लेते हैं तो उनका सारा सांस चेस्ट में लॉक हो जाता है और छोड़ते हैं तो चेस्ट में ही जाता है। कोई भी ऑक्सीजन फ्लो सप्लाई 360 ब्रीदिंग में जब करेंगे आप, तो जब आप नाक से सांस लेंगे तो ये एक्सपेंशन 360 डिग्री में यहाँ जाना चाहिए एंड एंगेजमेंट भी यही होना चाहिए, ना कि सिर्फ एयर को चेस्ट में लॉक करना। तीसरी गलती कई बार लोग क्या करते हैं कि वो सिर्फ अपने बेली बटन को अंदर की तरफ खींचते हैं और बेली बटन को बाहर की तरफ छोड़ देते हैं। ना ये करना भी बहुत हानिकारक हो सकता है अगर आपको डायस्टेसिस रेक्टाई है, क्योंकि कौन you know sudden pressure से अगर आप अपने बेली को बाहर और अंदर छोड़ेंगे तो ये भी आपके कनेक्टिव टिश्यू पे बहुत प्रेशर डाल सकता है। इसलिए 360 डिग्री में ब्रीथ करिए, जो आपकी ट्रांसवर्स एब्डोमिनस यानी कि आपकी डीपेस्ट कोर की लेयर को एक्टिवेट करेगा। जब आप सांस लेंगे तो हवा चारों तरफ जाएगी 360 में। जब आप सांस छोड़ेंगे तो हवा चारों तरफ से आपके नेचुरल कॉर्सेट को एक्टिवेट करेगी। नाउ तीसरी चीज़, जब आप ब्रीदिंग मैकेनिज्म सीख जाएं, उसके बाद इस ब्रीदिंग को आपको अपनी डे टू डे एक्टिविटीज़ में इनकॉर्पोरेट करना है। जैसे कि जब भी आप कोई फोर्सफुल एक्टिविटी करें, जैसे पुशिंग, पुलिंग, जैसे कि आपको अपने बच्चे को उठाना है, तो पहली बात अपने स्पाइन को न्यूट्रल में रखिए। दूसरी बात, जब भी कोई पुशिंग या फोर्सफुल एक्टिविटी होती है तो सारा जोर कोर से आता है। आप लोग नोटिस करेंगे कोई हैवी चीज़ उठाएं तो कम, कमर में झटका लग जाता है। क्यों लगता है? वो इससे लगता है क्योंकि आपका कोर वीक है। सो आप सांस छोड़ते हुए एक्सहेल करके 360 ब्रीदिंग करेंगे, अपने कोर को ब्रेस करेंगे और तभी किसी चीज़ को पुश या पुल करेंगे। इससे आपका कोर भी सेफ रहेगा, साथ ही साथ आपकी कमर में चनका या लचका नहीं आएगा।
इसके बाद आप अपनी फंक्शनल ट्रेनिंग पे फोकस करिए। आपने अपना पोस्चर ठीक किया, आपने अपनी ब्रीदिंग करेक्ट करी, ब्रीदिंग को डेली एक्टिविटीज़ में इनकॉर्पोरेट किया। Now functional training बहुत ज़रूरी है। कुछ लोग बोलते हैं जब आपको हर्निया या डायस्टेसिस रेक्टाई जैसी प्रॉब्लम हो जाए तो आपको बेड रेस्ट पे चले जाना चाहिए, कुछ मत करो, कुछ हैवी मत उठाओ, इधर मत हिलो उधर मत हिलो, कॉमनली डॉक्टर ये बोलते हैं। बट अगर आप एक माँ हैं तो क्या आप बेड रेस्ट पे जा सकती हैं? आपको अपने बच्चे को उठाना तो पड़ेगा, आपको अपने बच्चे की नैपी चेंज करनी पड़ेगी, उसको ब्रेस्ट फीडिंग करना पड़ेगा। तो क्यों ना हम इसको करने का सही तरीका सीखें, क्योंकि आप बेड रेस्ट पे जाके बच्चों को नहीं छोड़ सकती, तो उनको उठाना सही तरीके से सीखें, उनको ब्रेस्ट फीडिंग कराना सही तरीके से सीखें, और वो तभी पॉसिबल है जब आप फंक्शनल ट्रेनिंग करेंगे। सो जिम में अगर आप स्क्वाट करके डम्बल्स उठा रहे हैं, इसका मतलब ये नहीं है आप बॉडी बिल्डर बनना चाह रहे हैं। ये एक्टिविटीज़ फंक्शनल ट्रेनिंग के अंदर आती हैं जो आपको तैयार करती हैं मदरहुड के लिए। तो अगर आप माँ नहीं बनी हैं तो जाइए और फंक्शनल ट्रेनिंग पे फोकस करिए। माँ बन गई हैं तो भी फंक्शनल ट्रेनिंग पे फोकस करिए। डम्बल उठाइए, स्क्वाट में जाइए, ऊपर आइए, क्योंकि जब आपका बच्चा ज़मीन पे खेल रहा होगा तो आप स्क्वाट करके नीचे जाके ऊपर तो आना पड़ेगा ना। अगर आप स्क्वाट ही नहीं कर सकते तो कैसे करेंगे? बहुत सारी ऐसी फंक्शनल एक्टिविटीज़ हैं जो आपको एक्टिविटीज़ ऑफ डेली लिविंग यानी कि रोज़मर्रा की एक्टिविटीज़ के लिए आपको तैयार करती हैं। वज़न उठाने से मत डरिए, वज़न कैसे उठाना है वो सीखिए। इसके बाद बहुत सबसे ज़्यादा ज़रूरी जो है कि आपको अपना वेट कम करना पड़ेगा। अगर आपके पेट के अंदर लॉट ऑफ फैट है, फैट परसेंटेज है, तो चाहे आप कितनी ही एक्सरसाइज कर लीजिए, अगर वो कम नहीं होगी कोर स्ट्रेंथनिंग की, तो प्रेशर कनेक्टिव टिश्यू पे बना ही रहेगा। आपको अपने आइडल वेट रेंज में आना पड़ेगा, जिसके लिए आपको कैलोरी डेफिसिट यानी कि या तो कम खाना या ज़्यादा मूवमेंट करना पड़ेगा। पर डायस्टेसिस और अम्बिलिकल हर्निया के साथ इतना ईजी नहीं है, क्योंकि कुछ फूड आइटम्स ऐसे होते हैं जो आपके इंट्रा एब्डोमिनल प्रेशर को बढ़ा देंगे। तो मैं बोलती हूँ कि एक जर्नल बनाइए, उसमें लिखिए, जैसे कि राजमा, छोले, दाल। कुछ ऐसी दालें होती हैं और राजमा छोले होते हैं जो बहुत सारे लोगों को ब्लोटिंग कर देते हैं और डाइजेशन में डिफ़िकल्टी आती है। तो या तो आप उनको लंबे टाइम तक भिगोइए या कुछ टाइम तक अवॉइड करिए अगर वो आपको ब्लोटिंग कॉज कर रहे हैं। लाइट खाना खाइए, because diastasis recti और अम्बिलिकल हर्निया के साथ अगर आप बहुत ज़्यादा जंक फूड खाते हैं, कुछ भी हैवी आइटम खाएंगे, वो आपके यहाँ पे प्रेशर बहुत ज़्यादा बिल्डअप कर देगा, बिकॉज आपका डाइजेस्ट, डाइजेशन भी कम हो जाता है। अपनी गट हेल्थ पर बहुत फोकस करिए, बिकॉज वो बहुत ज़रूरी है। किसी भी तरीके का इंट्रा एब्डोमिनल प्रेशर हमको रिड्यूस करना पड़ेगा। अगर आपको क्रॉनिक कफिंग और स्नीजिंग है, देखिए जब हम छींकते हैं या खांसते हैं <coughs> पूरा प्रेशर पेट पर आता है, और अगर आपको अम्बिलिकल हर्निया और डायस्टेसिस है तो हम ऐसे प्रेशर को नहीं ज़्यादा दिन तक रख सकते क्योंकि वो आपकी कंडीशन को वर्स करेगा। तो इसका इलाज कराइए, डॉक्टर के पास जाइए। मोस्टली घर की लेडीज़ खांसने और छींकने को बहुत जनरलाइज करती हैं। मेक श्योर आप इसको जनरलाइज ना करें। आप माँ हैं, आप माँ हैं और आप अपने घर की सबसे बड़ी पिलर स्टोन हैं। अगर घर में माँ बीमार होगी, घर में माँ को दर्द होगा, तो घर कैसे फिट बनेगा? मैं बिलीव करती हूँ कि अगर घर की माँ फिट होगी तो घर भी फिट बनेगा। बचपन में अगर मेरी मम्मी को कभी बुखार हो जाता था तो पूरा घर तहस नहस हो जाता था। इसलिए एक माँ का हेल्दी और फिट होना बहुत बहुत ज़रूरी है, क्योंकि fit moms make fitter homes. और अब टाइम आ गया है दैट इंडिया की हर माँ बनेगी एक फिट माँ।
अपनी फिजिकल हेल्थ के साथ ही फाइनेंशियल हेल्थ और मजबूत करते हैं, नए स्किल सीखते हैं 100% Job Guarantee के साथ। चलिए जुड़ते हैं जोश Talks job for women से। नीचे दिए गए लिंक पर क्लिक करें।